कक्षा नौ, विषय हिंदी, मुख्य पाठ्य पुस्तक क्षितिज में गद्यखंड से लहासा की ओर राहुल सांकृत्यायन जी का पढ़ा रहे थे। इसका सारांश इस चैप्टर का समझा दिए हैं। आज प्रश्न उत्तर होगा। तो पहला प्रश्न है, थोंगला के पहले के आखिरी गांव पहुंचने पर भिखमंगे के वेश में होने के बावजूद लेखक को ठहरने के लिए उचित स्थान मिला, जबकि दूसरी यात्रा के समय भद्र वेश में भी उन्हें उचित स्थान नहीं दिला सका, क्यों? थोंगला के पहले के आखिरी गांव पहुंचने पर लेखक भिखमंगे के वेश में होने के बाद भी ठहरने का स्थान पा गया, क्योंकि उस समय उनके साथ बौद्ध भिक्षु सुमति थे। सुमति की उस गांव में जान पहचान थी। दूसरी यात्रा के समय लेखक भद्र वेश में था, पर वह उस समय के लोगों के लिए अपरिचित था। उस यात्रा में लेखक शाम से शाम के समय वहां पहुंचा था। शाम के समय लोग छंग पी कर होश हवास खो बैठते हैं। इसके अलावा उसके साथ सुमत भी नहीं था, इसलिए वह ठहरने के लिए स्थान नहीं पा सका। दूसरा प्रश्न है, उस समय के तिब्बत में हथियार का कानून न रहने के कारण यात्रियों को किस प्रकार का भय बना रहता था? उस समय तिब्बत में हथियार का कानून न रहने के कारण यात्रियों को हमेशा अपने जान और माल का खतरा रहता था। वहाँ के लोग आत्मरक्षा के लिए खुलेआम हथियार लेकर घूमते थे। वहाँ अनेक निर्जन स्थान थे जहाँ डाकुओं को किसी का भी भय नहीं रहता था। ऐसे स्थानों पर पुलिस का भी प्रबंध नहीं होता था। ऐसे में डाकू यात्रियों को, यात्रियों की पहले हत्या करते थे, फिर उससे माल लूटते थे। तीसरा प्रश्न है, लेखक लंकोर के मार्ग में अपने साथियों से किस प्रकार, किस कारण पिछड़ गया? लेखक लंकोर के मार्ग में अपने साथियों से किस कारण पिछड़ गया? तो लेखक लंकोर के मार्ग में अपने साथियों से निम्नलिखित कारणों से पिछड़ गया। पहला, लेखक का घोड़ा धीरे धीरे चल रहा था। दूसरा, घोड़े के सुस्त पड़ने से लेखक अपने साथियों से बिछड़ गया और अकेले में रास्ता भूल गया। तीसरा, वह गलत रास्ते पर डेढ़ दो मील चलता गया और फिर वापस आकर सही रास्ते पर गया। चौथा प्रश्न है, लेखक ने शेखर विहार में सुमत को उनके यजमानों के पास जाने से रोका, परंतु दूसरी बात रोकने का प्रयास क्यों नहीं किया?
शेखर विहार में सुमत के बहुत से यजमान रहते थे, जिनको ये गंडा बांटते थे। इन गंडों को बांटने में अधिक समय लगता था, इसलिए लेखक ने सुमत को यजमानों के पास जाने से रोका। लेखक को दूसरी बार लेखक को शेखर बिहार के एक ही मंदिर में बुद्ध वचन अनुवाद के 103 पोथियां मिल गई। इन भारी भरकम पोथियों के अध्ययन के से ज्ञानार्जन के लिए समय की आवश्यकता थी। लेखक उस समय उनके अध्ययन में रम चुका था, इसलिए उसने दूसरी बार सुमत को जाने का जाने सुमति को रोकने का प्रयास नहीं किया। तो आज चार प्रश्नों का उत्तर समझा दिए हैं, बाकी प्रश्नों का उत्तर कल समझाए।